ओम शांति। मीठा प्यारा बाबा बहुत ही हम बच्चों पर क्या कहें, उदार। एक तरफ बाबा हम बच्चों को भाग्यवान बनने का विधि नहीं, वरदान दे रहा है, और दूसरी तरफ बाबा बच्चों को कैसे ये ज्ञान रत्नों का बिजनेस करें जिससे भाग्य ऊंच बन जाए। तो बहुत ही आज बाबा की इंटरेस्टिंग मुरली है जिसमें बाबा ने बच्चों का फाउंडेशन भी पक्का किया है। हम बाबा से अगर कुछ भी लेना चाहते हैं, जो भी लेना चाहते हैं, जैसे भी लेना चाहते हैं, तो एक ही फाउंडेशन है। बताइए कौन सी? वो फाउंडेशन है निश्चय। हम निश्चय बुद्धि रहें, क्या भी स्थितियां परिस्थितियां आ जाएं, बस मेरा तो एक बाबा, तो बाबा हमें सब कुछ लुटाने को तैयार है। तो सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ये 24 July के बाबा के मधुर महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, बाप से होलसेल व्यापार करना सीखो। होलसेल व्यापार है, हम्म, कैसे करेंगे? क्या हमारे पास सामान है, क्या बेचें, क्या खरीदें? होलसेल व्यापार है मन मना भव। बस ये मन और अपना समय सब बाबा के लिए अर्पित कर दो। होलसेल व्यापार है मन मना भव। अलफ को याद करना और कराना, बाकी सब है रिटेल। प्रश्न, बाप अपने घर में किन बच्चों की वेलकम करेंगे? जो बच्चे अच्छी रीति बाप की मत पर चलते हैं और कोई को भी याद नहीं करते, देह सहित देह के सभी संबंधों से बुद्धि योग तोड़ एक की याद में रहते हैं, ऐसे बच्चों को बाप अपने घर में रिसीव करेंगे। बाप बच्चों को गुलगुल बनाते, फिर फूल बच्चों की अपनी घर में वेलकम करते हैं। बनाता भी खुद है, वेलकम भी खुद करता है। आत्मा को बाप को ही याद करना है, इस दुख धाम को भूल जाना है। क्या क्या करना? पहली बात, बस बाबा को याद करो। संबंध एक होता है बाप से, फिर टीचर और गुरु से होता है। ये भी बुद्धि में याद रहे, खुशी की बात है। एक ही बाप मिला हुआ है जो बहुत सहज रास्ता बताते हैं। घूमो फिरो, लेकिन बुद्धि में यही याद रहे। याद करने से खुशी का पारा चढ़ेगा। देखो कितनी सहज विधि है ना। बस एक बाबा, कहीं भी चले जाओ, खाओ पियो काम करो, मेरा साथी मेरा बाबा है, पक्का कर लीजिए। अभी बाप कितना सहज रास्ता बताते हैं, सिर्फ ये याद करो। बाप बाप भी है, शिक्षक भी है, सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान सुनाते हैं जो और कोई समझा ना सके। बाप कहते हैं अब घर चलना है, फिर पहले पहले सतयुग में आएंगे। ऐसे बाप को भूलना नहीं है। तुम जन्म जन्मांतर के आशिक हो एक माशुक के, अब वह आए हैं तो एक का ही बनना चाहिए। निश्चय बुद्धि विजयंती, विजय पाएंगे रावण पर, फिर आना है राम राज्य में। बाकी पुरुषार्थ करना है ऊंच पद पाने का। राजा बनेंगे तो सब कुछ मिलेगा। दास दासियां सब नंबर वार बनते हैं। ऊंच पद के लिए तो बाबा कहता है पुरुषार्थ करो, फिर तो नंबर वाइज है। जितना याद करेंगे उतना सूर्यवंशी में आएंगे। महाराजा महारानी बनना है। बाप रास्ता तो बहुत सहज और सीधा बताते हैं। कौन सा सहज रास्ता है? बाप को याद करो। आज बाबा एक ही बात बार बार हम बच्चों को सिद्ध भी कर रहे हैं, सिखा भी रहे हैं। सबसे सहज है बाप को याद करो। बाप बच्चों पर वारी जाते हैं। तुमने भी कहा था बाबा, याद करो क्या कहा था आपने? तुमने भी कहा था बाबा आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे। तुम एक बार कुर्बान जाते हो, फिर बाबा क्या करता है? बाबा 21 बार जाएंगे। समझ सकते हैं सब बच्चे नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार अपना अपना भाग्य लेने आए हैं। बाप कहते हैं मीठे बच्चों, विश्व की बादशाही हमारी जागीर है, चढ़ाओ नशा। कौन कह रहा है? भगवान खुद कह रहा है।
विश्व की बादशाही हमारी जागीर है। और बताओ क्या चाहिए? आज की दुनिया में तो रहने के लिए एक कमरा भी नहीं मिलता है, कितना किराया देना पड़ता है। और भगवान क्या दे रहा है? विश्व की जागीर। नंबर वन सो नंबर लास्ट में है। नंबर वन में फिर जरूर जाएंगे। सारा मदार पुरुषार्थ पर है। अब अपने को आत्मा समझ बाप को याद करेंगे तो पाप कटते जाएंगे। काम अग्नि में जलते जलते तुम काले हो गए हो, अब मैं आकर तुमको जगाता हूँ। तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने की युक्ति बताता हूँ। अब देही अभिमानी बन बाप को याद करो। सुना पहले क्या कहा था बाबा ने? निश्चय बुद्धि बन के याद करो। फिर बाबा ने क्या कहा कि बाप बच्चों पर वारी जाता है इसलिए याद करो। और अब बाबा क्या कह रहे हैं? अब देही अभिमानी बन बाप को याद करो। पतितों को पावन बनाकर पंडा बन ले जाएंगे सब आत्माओं को। बाप कहते हैं तुम पूज्य विश्व के मालिक थे। सुना, पहले कहा मैं विश्व की जागीर देने आया हूं, अब कौन सी स्मृति दिला रहे हैं? पूज्य विश्व के मालिक थे, अब पुजारी बने हो। तो विश्व का मालिक कोई भी नहीं, विश्व के मालिक सिर्फ देवी देवता ही बनते हैं। ये लोग कहते हैं विश्व में शांति हो। तुम पूछो विश्व में शांति किसको कहते हैं? तुम कौन सी शांति चाहते हो? तो कोई बता नहीं सकेंगे। बाप समझाते हैं विश्व में शांति तो स्वर्ग में थी। क्रिश्चियंस कहते हैं बरोबर क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले पैराडाइज था। उन्हों की ना पारस बुद्धि बनती है ना फिर पत्थर बुद्धि बनती है। भारतवासी ही पारस बुद्धि और पत्थर बुद्धि बनते हैं। बाप से ही बेहद का वर्षा मिलता है। ये भी पुरानी बात है, पांच हजार वर्ष पहले भारत में स्वर्ग था। बाप बच्चों को सच्ची सच्ची कहानी बताते हैं। सत्यनारायण की कथा, तीजरी की कथा, अमर कथा मशहूर है। तुमको भी तीसरा नेत्र ज्ञान का मिलता है, उसको तीजरी की कथा कहा जाता है। बाप ने कोई संस्कृत में ज्ञान नहीं दिया है, अपनी भाषा तो एक हिंदी ही है। तुम्हारे पास कोई भी आए उनको बोलो, क्या बोलो?
बाप कहते हैं मुझे याद करो तो शांति धाम सुख धाम का वर्षा मिलेगा। पहले बाबा ने विश्व का मालिक बना दिया, जागीर दी। अब बाबा कहता है सबको यही बोलो, वर्षा चाहिए शांति धाम सुख धाम का, बस एक बाबा को याद करो। ये समझना हो, अब आपको ये सीखना है, समझना है कैसे एक बाप को याद करें। ये समझना हो तो बैठकर समझो, बाकी हमारे पास और कोई बात नहीं। सुना कितनी बाबा क्लियर कट बात कहता है। कोई कोई आते हैं बहस करते हैं या अपनी बात कहते हैं, फलानी जगह ये है, फलानी जगह ये है। बाबा कहता है हमारे पास तो एक ही बात है, भगवान को याद करना है, उसमें मन लगाना है, उससे शक्ति लेनी है, तो बस बैठो और सीखो। ये समझना हो तो बैठकर समझो, बाकी हमारे पास और कोई बात नहीं है। बाप को याद करो, क्यों? तो पाप नाश हो, फिर पवित्र बन शांति धाम में चले जाएंगे। बाप ही शांति के सागर हैं, तो उनको ही याद करते हैं। बाप जो स्वर्ग स्थापन करते हैं वह तो यहाँ ही होता है, सूक्ष्म वतन में कुछ भी है नहीं। ये तो साक्षात्कार की बातें हैं। ऐसा फरिश्ता बनना है। राजधानी का वर्षा बाप से मिलता है, शांति और सुख दोनों वर्षे मिलते हैं। बाप के सिवाय और कोई को सागर कह नहीं सकते हैं। बाप जो ज्ञान का सागर है वही सर्व की सदगति कर सकते हैं। बाप पूछते हैं, मैं तुम्हारा बाप, टीचर, गुरु हूँ, तुम्हारी सदगति करता हूँ, फिर तुम्हारी दुर्गति कौन करते हैं? भगवान ने तो सदगति दी है, वो बाप टीचर सतगुरु है, फिर दुर्गति कौन करते हैं? दुर्गति करता है रावण। दुर्गति और सदगति का ये खेल है। कोई मूंझते हैं तो पूछ सकते हैं। शास्त्रों में तो शिव बाबा से लेकर देवताओं की भी कितनी ग्लानि कर दी। भगवान के लिए कहेंगे कण कण में है, फिर देवताओं के लिए भी अलग अलग बातें हैं। हनुमान जी को देखो कैसा दिखाएंगे, गणेश जी को देखो, उनके पीछे हर एक के पीछे कोई ना कोई कहानी है। उनकी भी कितनी ग्लानि कर दी है, किसको भी छोड़ा नहीं है। ये भी ड्रामा बना हुआ है, फिर भी करेंगे। बाप कहते हैं ये देवी देवता धर्म बहुत सुख देने वाला है, ये स्मृति बना के रखी। मेरा धर्म कौन सा है? मैं देवी देवता धर्म की आत्मा, फिर ये दुख नहीं रहेगा।
बाप तुम्हें कितना समझदार बनाते हैं। ये लक्ष्मी नारायण समझदार हैं, तब तो विश्व के मालिक हैं। पहले तो तुम कांटे थे, अब फूल बन रहे हो। इसलिए बाबा भी गुलाब का फूल ले आते हैं। ऐसा फूल बनना है। हम्म, बाबा क्लास में आए होंगे, गुलाब का फूल ले आए। बाबा कहता बच्चे आपको भी ऐसा बनना है। खुद आकर फूलों का बगीचा बनाते हैं। ये जो चैतन्य लिविंग गार्डन है, कौन बनाता है? भगवान स्वयं बनाता है। खुद आकर फूलों का बगीचा बनाते हैं। फिर रावण आता है किस लिए? कांटों का जंगल बनाने। एक को याद करने से उसमें सब आ जाता है। ये बहुत भारी दौलत है। शांति का भी वर्षा मिलता है, क्योंकि शांति का सागर वही। सुना कौन सी दौलत? दुनिया में तो पैसे के लिए मारा मारी है। मकान हो, पैसा हो, ज्वेलरी हो, ये हो, ये ये सब विनाशी हैं। आज हैं कल नहीं रहेंगे। इतना सब पा लेने के बाद भी, धन दौलत पा, पा लेने के बाद भी, जरा धन दौलत वालों से पूछो, क्या मन की शांति है? वो तो है नहीं। तो भगवान क्या देता है? भगवान धन दौलत नहीं देता है, तो क्या देता है? मन की, दिल दिमाग की शांति देता है। इस बात पर मनन कीजिए और इसको आत्मसात करेंगे ना तो आपको बहुत आनंद आएगा। फिर से सुनते हैं, ये बहुत भारी दौलत है। शांति का भी वर्षा मिलता है, क्योंकि शांति का सागर वही है। लौकिक बाप की ऐसी महिमा कभी नहीं करेंगे। श्री कृष्ण है सबसे प्यारा। पहले पहले जन्म ही उनका होता है, इसलिए उनको सबसे जास्ती प्यार करते हैं। बाप बच्चों को ही सारे घर का समाचार देते हैं। बाप भी पक्का व्यापारी है। कोई विरला ऐसा व्यापार करे। कौन सा? होलसेल व्यापारी कोई मुश्किल बनता है? रिटेल वाले तो बहुत होते हैं ना। होलसेल की दुकान कितनी होती है? बहुत कम। कोई रिटेल में सौदा कर फिर भूल जाते हैं। बाप कहते हैं निरंतर याद करते रहो। वर्षा मिल गया, वर्षा मिल गया, फिर याद करने की दरकार नहीं रहेगी। वर्षा कब मिलेगा? सतयुग में जाएंगे, वर्षा मिल गया, फिर वहां थोड़ी याद करेंगे बाबा को। लौकिक संबंध में बाप बूढ़ा हो जाता है तो कोई कोई बच्चे पिछाड़ी तक भी सहायक बनते हैं। और कोई तो क्या करते हैं, कोई तो मलकियत मिली और उड़ा कर खलास कर देते हैं। आजकल की दुनिया में तो बहुत हो रहा है ऐसा। बस बच्चों को बाप की प्रॉपर्टी चाहिए, फिर बाप कहाँ माँ कहाँ भूल जाते। बाबा सब बातों का अनुभवी है, तब तो बाप ने भी इनको अपना रथ बनाया है। ड्रामा अनुसार ये एक ही रथ है, ये बहुत भारी खजाना है, उनसे झोली भरते हैं। तुम हम्म, भगवान झोली भर के फिर क्या करते हैं, हमें क्या बना देते हैं? सुनो ध्यान से, तुम पद्मा पदम भाग्यशाली बनते हो। कीजिए रिपीट। क्या कितने पिछले पांच छह दिनों से बाबा बार बार हर मुरली में कह रहे हैं, तुम पद्मा पदम भाग्यशाली बनते हो। बाप तो खुशी न खुशी दोनों से न्यारा है, भगवान को खुशी ना खुशी की बात ही नहीं है। तुम पार्ट बजाते हो, मैं पार्ट बजाते भी साक्षी हूं, जन्म मरण में नहीं आता हूं, और तो कोई इनसे छूट नहीं सकता, मोक्ष मिल ना सके। ये अनादि बना बनाया ड्रामा है। ये भी वंडरफुल है। छोटी सी आत्मा में सारा पार्ट भरा हुआ है। ये अविनाशी ड्रामा कभी विनाश को नहीं पाता। आत्मा भी अविनाशी, परमात्मा भी अविनाशी, और ये ड्रामा भी अविनाशी। अच्छा वरदान, ब्राह्मण जीवन की प्रॉपर्टी, ध्यान से सुनिए, दो चीजें हैं, प्रॉपर्टी और पर्सनैलिटी। तो ब्राह्मण जीवन की प्रॉपर्टी और पर्सनैलिटी का अनुभव करने और कराने वाली विशेष आत्मा भव। बाप दादा सभी ब्राह्मण बच्चों को स्मृति दिलाते हैं, ब्राह्मण बने ओहो भाग्य। लेकिन ब्राह्मण जीवन का वर्षा क्या है? भगवान कौन सा वर्षा देते? लेकिन ब्राह्मण जीवन का वर्षा प्रॉपर्टी संतुष्टता है। अब ये देखना है, हम जब से बाबा के बने हैं, भगवान के बने हैं, अंदर में हम सेटिस्फाइड हैं या अभी भी रहता है ये नहीं है, ये नहीं है, ऐसा हो गया वैसा हो गया। कुछ भी हो, अच्छा बुरा जो भी है, सब बहुत अच्छा है। बाबा मेरे साथ है, बाबा को साथी बना। हमारे पास प्रॉपर्टी है संतुष्टता, और ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी, पर्सनैलिटी भी जरूरी है ना। मैं अंदर में तो सेटिस्फाइड हूँ, पर्सनैलिटी ठीक ना हो पहनना, करना, उठना, बैठना, बोलना, चालना, सब पर्सनैलिटी में आएगा। ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी प्रसन्नता है। हम कुछ भी करें, कहीं भी जाएं, किसी से भी मिलें, सदा प्रसन्नचित्त, ये हमारी पर्सनैलिटी। इस अनुभव से कभी वंचित नहीं रहना, पक्का कर लीजिए, गांठ बांधिए। हमें सदा प्रसन्न, सदा खुश, सदा संतुष्ट रहना। अधिकारी हो, सुना, हम किसके अधिकारी हैं? भगवान के अधिकारी, माना उसके वारिस हैं। जब दाता वरदाता खुले दिल से प्राप्तियों का खजाना दे रहे हैं तो उसे अनुभव में लाओ और औरों को भी अनुभवी बनाओ, तब कहेंगे विशेष आत्मा। स्लोगन, लास्ट समय का सोचने की बजाय लास्ट स्थिति का सोचो। कई बार यही सोचते रहते हैं, अभी विनाश कब होगा, अंत कब होगा, अंत आ गया नहीं आ गया। बाबा कहता है लास्ट समय का सोचने की, ये मत सोचो कब विनाश आएगा। चलो मान लो मालूम भी पड़ जाए साल दो साल बाद विनाश होगा, अपना भरोसा है मेरा विनाश कब होगा। इसलिए बाबा कहता है इन बातों में नहीं जाओ। लास्ट समय का सोचने की बजाय क्या सोचो, लास्ट स्थिति का सोचो। मैं आत्मा जब भी शरीर छोड़ूं, कैसे छोड़ूं? बाबा की याद में, साइलेंस में, बाबा के प्यार में। ऐसे नहीं छटपटा रहे हैं, हॉस्पिटल में पड़े हैं, इधर उधर नलियां लगी हुई हैं। हम हर चीज की तैयारी करते हैं, बुरा नहीं मानना। क्या मरने की तैयारी करते हैं? ये तैयारी जरूर कीजिए। मैं जब शरीर छोड़ूं तो कैसे छोड़ूं? जैसा आप सोचेंगे ना फिर वैसा ही। ऐसे नहीं कहीं गए सड़क पर गिर गए, एक्सीडेंट हो गया, मर गए, किसी ने मार दिया, ऐसे नहीं। जब शरीर छोड़े बाबा की याद में जाए। ऐसे हमारे पास बहुत एग्जाम्पल है, बहुत से बाबा के बच्चे ऐसे योग में बैठे और गई याद, मुरली पढ़ रहे हैं, गई याद। तो इसलिए मरना कैसे है उसकी भी तैयारी करनी। हर चीज का मुहूर्त निकालते हैं ना, मकान बनाना है, नामकरण संस्कार करना है, स्कूल में जाना है, हर चीज का मुहूर्त है। और मरने का मुहूर्त क्या है? जब भी समय आ जाए, बस मेरा बुद्धि रूपी हाथ बाबा के हाथ में, ठीक है। तो बाबा ने कहा लास्ट समय का सोचने की बजाय लास्ट स्थिति का सोचो। तो ये हमारी स्थिति होनी चाहिए। ओम शांति।